हेलो एव्रिवन वेलकम टू माई चैनल आज हम बनाएंगे हरा मुर्ख टिकिया यह बहुती सिंपल सी एक रेसिपी है और इसे आप चजलती घर पे बना सकते हैं बहुती कम इंग्रीडियेंट से वीडियो शुरू करने से पहले जो भी मेरे चैनल पे नया है वो जरूर सब्स चुरू करते हैं इंग्रीडियेंज 100 ग्राम्स ऑफ बॉयल बॉनलेस चीकेन बॉयल पोटेटो वान ओनियन्स फाइनली चॉप 10 ग्राम्स चॉप्ट कॉरिएंडर 10 ग्राम्स ओयल 4 टेबिल स्पून चॉप्ट जींजर चॉप्ट गर्लिक टू ब्लैक पेपर हाफ पहले एक मिक्सिंग बोल लीजिए आप उसमें बॉयल किया हुआ पोटेटो लीजिए और उसे अच्छे से मैश्ट करिए अब उसमें बॉयल किया हुआ चीकेन पेस्ट लीजिए चीकेन को बॉयल करके ग्राइंडर में पेस्ट कर लेना है फिर उसमें चॉप्ट किया अच्छे से आप उसमें चौप किया हुआ जो कौरियंडर है उसको अच्छे से मिला लीजिए आप उसमें एक-एक करके चौप किया हुआ जीनजर गार्लीक रेड़ चिली पाउडर स्वाधनिसर नमक और क्रश्ट किया हुआ ब्लैक पेपर दीजिए और फिर वान टीस्पून कॉर्ण फ्लावर मिला लीजिए अब सब चीज को एक सथ मिक्स कर लीजिए अब उसे छोटे-छोटे कॉइन शेप्ट टिकियास की तरह बना लीजिए तो फिर हमरे टिकियास बनके तयार हुचके अब इसको फ्राई करना है एक पैन लीजिए और उसमें 4 टेबिल स्पून आफ ओयल लीजिए फिर इसको गरम होने के लिए छोड़ दे ओयल गरम होने के बाद गैस के फ्लेम को डिड्यूस करके मीडियम कर दीजिए फिर एक एक करके साड़े टिकियास को सैलो फ्राई कर लीजिए जब एक साइड ब्राउन हो जाएगा फिर दूसरे साइड को भी ब्राउन कर ले और फिर आपके टिकियास बनके रेडी हो जाएगा ब्राउबस एक साइड गएगैं हो ्राउज सेपस हो ईगजा हो घुच ब्राउन